नमस्कार दोस्तों। दोस्तों मेरे पास काफ़ी कमेंट्स आए कि ये जो सेमिनार या वेबिनार के पोस्टर बनाने होते हैं, ये मोबाइल से किस तरीके से बनाएँ। वैसे तो कई लोग बना लेते हैं, लेकिन काफ़ी बार वो क्लैरिटी नहीं आ पाती है, वो स्टैंडर्ड पर नहीं आ पाता है है ना। तो उस स्टैंडर्डनेस के लिए मैं आपको कोई ऐप बताऊंगा, फिर उसके द्वारा मैं आपको ये करके भी बताऊंगा कि किस तरीके से पोस्टर बनाया जाता है और काफ़ी सारी चीज़ें सिखाऊंगा जिससे आपको काफ़ी हेल्प मिल जाएगी। आज हम कोई बिजनेस की बात नहीं करेंगे, लेकिन ऐसी बात करने वाले जो बिजनेस में काफ़ी हेल्पफुल होती है, क्योंकि हम अगर कोई डिज़ाइन बनाते हैं तो हम कस्टमर्स को आसानी से अट्रैक्ट कर पाते हैं। जब कोई मीटिंग वगैरह होती है तो उसके अच्छे से पोस्टर बना के हम लोगों को भेज सकते हैं, जिससे काफ़ी अट्रैक्टिव लगता है और अच्छा स्टैंडर्ड महसूस होता है। साथ में यदि कोई प्रोडक्ट वगैरह का कुछ बनाना हो तो वो भी आप बना सकते हो। वैसे तो कंपनी सब प्रोवाइड करती है, लेकिन फिर भी हम भी बना सकते हैं। तो बहुत ही ईजी तरीके से बताऊंगा आपको कि आप खुद मोबाइल से वो सब कर सकोगे, किस तरीके से पोस्टर बनाते हैं और बैनर वगैरह बनाते हैं। ठीक है, स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले एक अपना जो ऐप है उसको आपको डाउनलोड करना है, उसका नाम है Canva. ये Canva ऐप को डाउनलोड कर लीजिए। बहुत ही ईजी तरीके से इसमें सारे बैनर बन जाते हैं। तो दो तरीके से मैं आपको बताने वाला हूँ कि किस तरीके से बैनर बनाए जाते हैं। पहला तरीका तो होता है कि इस Canva ऐप के अंदर कुछ टेम्पलेट्स होते हैं, बने बनाए पोस्टर्स होते हैं मान लो, बस उसको हम थोड़ा बहुत एडिट करेंगे, उसमें छेड़छाड़ करेंगे और हमारा डिज़ाइन रेडी हो जाएगा। और दूसरा तरीका होता है स्टार्टिंग से, एकदम स्क्रैच से पूरा वाइट पेपर लेकर के उसके ऊपर पूरी डिज़ाइन करना, वो मैं आपको बताऊंगा। तो दोनों तरीके से बताऊंगा। पहले मैं आपको टेम्पलेट से बता देता हूँ। ये जो ऊपर सर्च का कॉलम आ रहा है, सर्च करना है आपको। क्या सर्च करना है आपको? सर्च करना है सेमिनार। ये मैंने सर्च किया सेमिनार, तो काफ़ी सारे टेम्पलेट आ जाएंगे आपके सामने। उसमें से कोई भी एक चूज़ करो और उसमें अपनी जो इन्फॉर्मेशन है वो फिल कर दो, बस बात खत्म हो जाएगी। जैसे मान लो मैं यहाँ पर ले लेता हूँ इसको, इस टेम्पलेट को मैंने सेलेक्ट कर लिया है। ठीक है, अब इसमें जो पहले चीज़ें जो डली हुई है आपको इसको हटानी पड़ेगी। जैसे बिजनेस वेबिनार है, बिजनेस वेबिनार चलने दो, कोई दिक्कत नहीं है। डेट अपने हिसाब से यहाँ पर आप क्लिक करोगे, यहाँ पर जैसे दो मई है, दो मई को आप क्लिक करोगे तो यहाँ पर आप अपने हिसाब से कोई भी डेट लिख सकते हो। जैसे मैं लिखता हूँ जीरो पाँच जुलाई दो हज़ार चौबीस, मान लो ये दो हज़ार चौबीस मैंने लिख दिया, तो ये डेट बदल गई। टाइम आपको चेंज करना हो तो इसी प्रकार से आप टाइम चेंज कर सकते हो। जैसे मेरे को लिखना है छः बजे, तो मैं यहाँ पर छः लिख दूंगा। टाइप तो सबको करना आता ही होगा, सीधी सी बात है। ये मैंने यहाँ पर छः लिख दिया। लोकेशन, आपको जो लोकेशन लिखनी है, मान लो मुझे लिखना है न्यू दिल्ली, तो मैंने न्यू दिल्ली लिख दिया, या और भी जो भी आपका लोकेशन होता है। फिर ज्वाइन नाउ, अब यहाँ पर जैसे दिया हुआ है कॉल का बटन दिया हुआ है, लेकिन आपको कॉल नहीं चाहिए। यहाँ पर अगर देखो वेबिनार है, मान लो कि ऑनलाइन वेबिनार है, तो यहाँ पर आप जूम की आईडी लिख लो और नीचे पासवर्ड लिख लो। अगर ये मान लो कहीं पर सेमिनार है, जैसे न्यू दिल्ली मैंने लिखा है, तो दिल्ली में मान लो कोई सेमिनार है आपका, तो वहाँ पर आप मोबाइल नंबर लिख सकते हो और अपनी लोकेशन लिख सकते हो, या फिर अपनी कोई इंस्टाग्राम आईडी हो, या फिर लोकल होस्ट का नाम हो, और भी कई सारी चीज़ें होती है वो आप यहाँ पर लिख सकते हो। फोटो यहाँ से डिलीट कर दो, और आपको जो अच्छी लगती हो यहाँ पर फोटो लगा दो। आपकी खुद की लगानी है तो आप खुद की भी लगा सकते हो बस, ठीक है। ये बस एडिट कर लिया, फिर यहाँ ऊपर डाउनलोड का ऑप्शन है, आप क्लिक करोगे, डाउनलोड पे क्लिक करोगे और यहाँ से डाउनलोड कर लोगे तो ये आपकी गैलरी में सेव हो जाएगी, सिंपल। अब हम इस चीज़ को ही वापस बनाएंगे एकदम नए सिरे से, एकदम स्क्रैच से जानते हैं, ठीक है। चलिए अब जैसे यहाँ पर आप गए, यहाँ पर लिखा है क्रिएट डिज़ाइन, आपको क्रिएट डिज़ाइन पे क्लिक करना है। आपको कोई इस पर साइज़ ले लेनी है, यहाँ पर सारे साइज मेंशन किए हुए हैं, आप इंस्टाग्राम पोस्ट लिखा हुआ है इसको क्लिक कर सकते हो तो एक आपको एक परफेक्ट साइज मिल जाएगी। अब इसी साइज में हम सभी बैनर बना सकते हैं, ठीक है। छोटा बड़ा भी कर सकते हैं, लेकिन मेरी आप मानेंगे तो आप इसी में बनाइए, सबसे बेस्ट है। अब हम कोई टेम्पलेट नहीं लेंगे और हम खुद से एक डिज़ाइन बनाएंगे। सबसे पहले डिज़ाइन का पहला रूल यही होता है कि आपका बैकग्राउंड अच्छा होना चाहिए और थोड़ा स्टैंडर्ड दिखना चाहिए। दूसरी चीज़ ये होनी चाहिए कि आपको फालतू के कलर नहीं भरने अपने डिज़ाइन में, कम से कम कलर रखना है, कम से कम फॉन्ट रखने हैं, कम से कम चीज़ें रखनी है, चीज़ें यानी एलिमेंट्स जिसको कहते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले हम लेंगे यहाँ पर बैकग्राउंड, तो यहाँ पर लिखा है एलिमेंट्स। एलिमेंट्स पर जब क्लिक करेंगे तो यहाँ सर्च करके आपको जो चाहिए वो यहाँ से मिल जाएगा। जैसे मान लो मैं लिखता हूँ ब्लू बैकग्राउंड, तो मुझे यहाँ से एक अच्छा सा ब्लू बैकग्राउंड मिल जाएगा। ये ब्लू बैकग्राउंड मैंने सर्च किया, फिर यहाँ मैं जब फोटोज़ पे क्लिक करूँगा तो मुझे काफ़ी सारे ब्लू बैकग्राउंड मिल जाएंगे। क्योंकि मैं ब्लू में बनाना चाहता हूँ तो मैं ब्लू सर्च कर रहा हूँ, आपको किसी में और भी बनाना है तो आप और भी बना सकते हो। मुझे ये काफ़ी अच्छा लग रहा है तो मैं इस पर क्लिक करूँगा, बस ये बन गया। अब आपको इसको फैला देना है, इसको आप पूरी डिज़ाइन में ऐसे सिंपल से डाल दो ड्रैग एंड ड्रॉप करके, बहुत ईजी है, ड्रैग एंड ड्रॉप करना है और कुछ नहीं करना, ठीक है। अब यहाँ सबसे पहले लगा दो एक फ़ोटो। अगर आपका वेबिनार है, मान लो किसी आ, सर का कोई अपने लीडर है उसका सेमिनार है या वेबिनार है जो भी है, तो आपको सबसे पहले उसका फ़ोटो लगाना पड़ेगा। वापस एलिमेंट में जाओ, ठीक है, यहाँ पर आपको सर्च करना है या फिर नीचे आप जाओगे तो आपको दिख जाएगा। सबसे पहले ये सर्कल ले लो, ठीक है, ये सर्कल लिया हमने, इस सर्कल को ड्रैग करो, थोड़ा सा बड़ा करो, यहाँ से मैंने इसको बड़ा किया और यहाँ पर इस तरीके से लगा दिया, ठीक है। इसका कलर मैंने मान लो एक बार मैं रख देता हूँ ये वाला, मुझे थोड़ा अच्छा लग रहा है कलर तो मैंने ये रख दिया। अब वापस एलिमेंट में जाऊँगा मैं और यहाँ से जाओगे आप नीचे नीचे तो ये फ़ोटो मिलेगा, फ्रेम्स जिसको कहते हैं। इसमें भी मैंने सर्कल चूज़ किया ताकि इसके अंदर मैं फ़ोटो लगा सकूँगा। इसको भी मैंने इस तरीके से यहाँ लगा दिया ताकि इसका अच्छा सा एक बॉर्डर बन गया। अभी आपके सामने रेडी हो चुका है फ़ोटो। अब इसमें कोई भी फ़ोटो डाल दो, एलिमेंट पे जाओ, यहाँ पर लिखो, कोई भी फ़ोटो लिख सकते हैं। जैसे हम यहाँ पर मैं बिजनेसमैन लिख देता हूँ ताकि मैं एक बार कोई फ़ोटो लगा दूँ। या आप अपना फ़ोटो लगा सकते हो या जिसकी मीटिंग है आप उसका फ़ोटो आसानी से यहाँ पर लगा सकते हो। मैंने ये फ़ोटो सेलेक्ट किया और मैं इसको यहाँ पर ऐसे लगा दे दूँगा, बस ये लग गया फ़ोटो। बहुत ही अच्छा फ़ोटो लग रहा है, है ना। चलो ये हो गया फ़ोटो बढ़िया अपना। इसको आप थोड़ा सा यहाँ ड्रैग एंड ड्रॉप भी कर सकते हो, बड़ा छोटा सब कुछ कर सकते हो आसानी से, ठीक है। चलिए अब यहाँ पर हम बाकी सारी चीज़ें डालते हैं। सबसे पहले हम लोगों के लिए क्या करेंगे, एलिमेंट पे जाएंगे, इसको क्रॉस करो और यहाँ पर आप ये चीज़ सेलेक्ट कर लो, स्क्वायर सिंपल सा सेलेक्ट कर लो। स्क्वायर को मैं यहाँ पर डालूंगा, और इसको नीचे ले लूँगा। अभी फ़ोटो के ऊपर आ गया, इसलिए मैं इसकी पोजीशन बैक में कर दूँगा ताकि पीछे चला जाएगा, ठीक है। इसको मैं एक बार थोड़ा सा साइड में कर देता हूँ। यहाँ पर हम लोगो लगा देंगे आरसीएम का, तो थोड़ा अच्छा दिखेगा, ठीक है। ये थोड़ी डिज़ाइनिंग सेंस है जो मैं आपको सिखा रहा हूँ, और कुछ ज़्यादा है नहीं। अब जैसे मैंने यहाँ सर्कल में वाइट वाला कलर लिया तो मैं यहाँ पर भी सेम वाइट वाला कलर लूँगा ताकि थोड़ा ये अच्छा दिखेगा, ठीक है। ये हो गया। अब मैं यहाँ पर लोगो लगा दूंगा। यहाँ जो अपलोड का साइन है, इस अपलोड में आपके सारे फ़ोटोज़ आ जाएंगे, जो भी आपके फ़ोटोज़ इस गैलरी में होंगे। कोई फाइल अपलोड करनी है तो यहाँ से अपलोड करना और ये आपकी गैलरी में ले जाएगा और यहाँ से आप लोगो वगैरह डाल सकते हो, ठीक है। अब यहाँ मैं देख लेता हूँ मेरा लोगो कहाँ है, और यहाँ मुझे आरसीएम का लोगो दिखेगा। ये मुझे आरसीएम का लोगो दिखा। अभी मैं इफेक्ट्स में जाऊंगा और इसका जो बैकग्राउंड है वाइट कलर का वो रिमूव कर दूंगा। ये बिजी रिमूवर है, इसको मैं क्लिक करूंगा तो ये बैकग्राउंड इसका रिमूव हो जाएगा, ठीक है। अब इसको थोड़ा छोटा करके मैं यहाँ पर लगा दूंगा। ये मैंने अपना लोगो लगा दिया है, ठीक है। अब लिखते हैं बिजनेस वेबिनार, क्योंकि हमारा ये बिजनेस वेबिनार है। सबसे मैंने टेक्स्ट में गया और एड टेक्स्ट बॉक्स किया। आप स्टेप देखते जाइए मैं क्या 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 कर रहा हूँ इसमें। अब मैं यहाँ लिखता हूँ बिजनेस। कभी भी डिज़ाइन में स्पेलिंग मिस्टेक मत करना, बहुत बेकार लगता है। इसको थोड़ा यहाँ से बड़ा करो, इसको ड्रैग करके यहाँ ले जाओ। अपन यहाँ बिजनेस को लगा देंगे। इसका फ़ॉन्ट चूज़ कर लो कोई भी, जो भी आपको चूज़ करना हो। अब जैसे मुझे आ, मेरे को तो काफ़ी नॉलेज है इसमें, तो मेरे को हॉलीडे नाम का एक फ़ॉन्ट है, वो काफ़ी अच्छा लगता है, तो मैं उसको लगा दूंगा, ठीक है। इसका कलर आप यहाँ नीचे चेक कर सकते हो, सारे ऑप्शन नीचे हैं, आप देख सकते हो। मैं इसका एक बार वाइट कलर रख देता हूँ, ज़्यादा कलरिंग भी नहीं करनी, लाल पीला नीला ज़्यादा भी मत कर देना, ठीक है। अब वापस से बिजनेस के नीचे लिखते हैं वेबिनार, ये वेबिनार। इसका फ़ॉन्ट थोड़ा और चेंज करते हैं। इसमें मान लो कोई भी हम कर सकते हैं, वैसे तो जो आपको अच्छा लगता हो वो आप कर सकते हो। मान लो मैं एक बार ये वाला करता हूँ, ये भी थोड़ा अच्छा लगता है फ़ॉन्ट, और मैंने इसको यहाँ ड्रैग एंड ड्रॉप कर दिया। इसको थोड़ा सा ऊपर लेके जा सकते हैं। और थोड़ा सा वेबिनार को हम बड़ा कर सकते हैं और इसको हम बोल्ड भी कर सकते हैं। इसको हम येलो में रख देंगे। और इसका ना जो साइज है, जैसे ये वेबिनार हमने स्मॉल कैप में लिखा है, हम इसको बड़ा भी कर सकते हैं। देखो इसमें कोई चीज़ फिक्स नहीं होती, जो आपको हाथों हाथ चीज़ अच्छी लग रही है ना, आप वो कर दो। जैसे मुझे यहाँ पर जो मैं अच्छा लग रहा है मैं वो कर दूंगा यहाँ पर। भाई इसमें अपन कोई फिक्स चीज़ नहीं है कि मैं इसको वैसा ही रखूँ जो मैंने सोच के रखा है, ऐसा कुछ नहीं है। मुझे जो अच्छा अभी लगेगा मैं उसको अभी डालूंगा। जैसे मुझे लग रहा है कि वेबिनार को ऐसे इस तरीके से लिखना चाहिए तो मैं इस तरीके से लिखूंगा, छोटा करना चाहिए तो छोटा करूंगा इसको, जैसा मुझे ठीक लगेगा मैं वैसा करूंगा इसको, ठीक है। तो आपको भी हमेशा डिज़ाइन बनाते वक्त ऐसा ही करना है, जो आपको अच्छा लग रहा है आप उस तरीके से करो। अब मैं इसका कलर मुझे चेंज करना है तो मैं यहाँ से इसका चेक कलर येलो कर देता हूँ ताकि ये थोड़ा सा अच्छा लगेगा, ठीक है। बहुत बढ़िया लग रहा है बिजनेस वेबिनार।
चलिए, अब नीचे कुछ एक टेक्स्ट लिखते हैं, वापस एक टेक्स्ट डालते हैं, कुछ भी लिख सकते हो, जैसे मान लो ग्रो योर नेटवर्क, भाई आपकी जो मीटिंग है वो किस नाम से, मतलब क्यों वो मीटिंग कर रहे हो, उस मीटिंग का एजेंडा क्या है, आपको वो एक बार लिखना पड़ेगा। जैसे मैंने लिख दिया grow your network with mister, जो भी आपके लीडर हो, जिसकी टीम हो, जिसकी आप मीटिंग का बैनर बना रहे हो उसका नाम लिख। जैसे मैं रख दूँ मान लो राजा सर, मैंने लिख दिया मिस्टर राजा सर, ठीक है। एक बार मैंने ये लिखा और इसका फॉन्ट मैं डाल देता हूँ, एक बार सिंपल सा कोई इसका फॉन्ट लगा दो, इसका फॉन्ट लगा दिया। अब इसको करते हैं थोड़ा सा छोटा, थोड़ा फैला देते हैं, इसको करते हैं लेफ्ट अलाइन, यहाँ से मैंने लेफ्ट कर दिया और इसको मैंने यहाँ पर लगा दिया, ठीक है। इसको बोल्ड करना हो तो ये बोल्ड हो गया। अब इसको आप वो कलर वाइट कर दो तो ज़्यादा बेटर रहेगा। ये मैंने इसका कलर वाइट कर दिया। इसको खसकाना तो ये एन यू डी जी एक नाम से नज लिखा है, इसको आप थोड़ा सा इस तरीके से करोगे तो ये खिसकता जाएगा, ऐसे अच्छे से ड्रॉप हो जाता है, ठीक है। अब यहाँ पर आपको डेट वगैरह भी लगानी पड़ेगी। सबसे पहले तो एक बार थोड़ा सा इसको आप साइड में खसका सकते हैं। एक बार मैं इन सबको थोड़ा सा साइड में ले लेता हूँ तो थोड़ा और अच्छा दिखेगा। मैं क्या कह रहा हूँ कि डिज़ाइन में जो आपको हाथों हाथ चीज़ अच्छी लगती है आप वो करो तो और मज़ा आएगा डिज़ाइन बनाने का, ठीक है। आप रटी रटाई चीज़ कभी मत करना, जो मैं सिखा रहा हूँ जरूरी नहीं आपको वही चीज़ करनी है, आप अपने से भी थोड़ा एक्सप्लोर करते रहो। अब मैं यहाँ पर लगा देता हूँ, एक बार ये वापस लगा देते हैं ताकि हम इसके ऊपर थोड़ी डेट और वगैरह लिख देंगे, ठीक है। इसको थोड़ा छोटा किया, इसको मैंने यहाँ रख दिया, थोड़ा सा और छोटा कर सकते हैं, इसको हम बढ़ा सकते हैं। इसको मैं दे दूंगा येलो कलर की, हमारी डिज़ाइन येलो ब्लू और वाइट में चल रही है, तीन कलर में चल रही है, तो तीन ही कलर रखो, ज़्यादा मत करो। इसका स्टाइल मुझे राउंड में करना है तो मैंने इसको ऐसे राउंड में कर सकता हूँ इसको, ठीक है। अब वापस से टेक्स्ट लगा देते हैं, इसके ऊपर क्या लिखना है अपने को, इसमें लिखना है डेट। मान लो मैं लिखता हूँ जुलाई, इसको डिलीट करो और लिख दो जुलाई पंद्रह, मान लो मैं लिख रहा हूँ जुलाई पंद्रह, और यहाँ पर एक ये लगा देते हैं और लिखते हैं आठ बजे। मान लो मेरी मीटिंग है आठ बजे, तो मैं आठ जीरो जीरो पी और एम ये लिख दिया मैंने। इसको यहाँ ले आते हैं, थोड़ा सा बड़ा कर देते हैं, यहाँ से कर देते हैं बोल्ट, और इसको खसका के आसानी से यहाँ पर आ गया, ठीक है। ये हो गया जुलाई पंद्रह आठ बजे। अब अब वेबिनार है, ऑनलाइन वेबिनार है, तो आपको जूम की मीटिंग और पासवर्ड भी लिखना पड़ेगा। इसको डुप्लीकेट करो और यहाँ ले आओ।
यहाँ हम लिखते हैं एक बार, थोड़ा इसको छोटा करते हैं। इस टेक्स्ट को भी डुप्लीकेट कर सकते हो, आप डुप्लीकेट करोगे तो वही की वही स्टाइल रहती है ना। अब यहाँ लिखते तो मैं ज्वाइन अस, ज्वाइन अस यानी हमें ज्वाइन कीजिए। ये होता है कॉल टू एक्शन लगाना बहुत ज़रूरी होता है। जैसे कोई रेस्टोरेंट होता है तो उसमें लगाते हैं ऑर्डर ना हो, मीटिंग अगर फिजिकल हो तो कम ना हो, विजिट ना हो, ज्वाइन ना हो, ऐसा करके लिख सकते हैं। अब यहाँ नीचे आप वापस इसको डुप्लीकेट करो और जूम आईडी पासवर्ड लिख दो, ठीक है। जैसे मैं लिखता हूँ जूम आईडी, कुछ भी यहाँ जो भी आपकी जूम आईडी हो वो लिख लो। फिर नीचे वही पासवर्ड भी लिख लो, जो भी आपकी जूम आईडी का पासवर्ड हो वो लिख लो। फिर आप नीचे अपना कॉन्टैक्ट नंबर भी दे दो ताकि किसी को कॉन्टैक्ट करना हो तो कॉन्टैक्ट भी कर देगा। ये कुछ फिक्स चीज़ें होती है जो आपको डिज़ाइन में डालनी पड़ती है, ठीक है। यहाँ पर आपका कॉन्टैक्ट नंबर आ जाएगा, मान लो यहाँ पर आपका कॉन्टैक्ट नंबर आ गया, ठीक है। जैसे अगर आपकी आ, मीटिंग होती है वो अगर फिजिकल होती है तो आप उसमें अपनी लोकेशन ज़रूर डालोगे कहाँ पर मीटिंग है, कॉन्टैक्ट नंबर एड्रेस अच्छे से डालोगे, ठीक है। लेकिन ये ऑनलाइन है तो हम जूम आईडी वगैरह डाल दिए, मैंने यहाँ पर इसको डाल दिया और मैं इसका कलर एक बार वाइट कर देता हूँ ताकि वो दिख जाएगा, ठीक है। ऐसे नहीं कि ब्लैक कर दो दिखे ही नहीं, कलर हमेशा दिखना चाहिए, कॉन्ट्रास्ट होना चाहिए अच्छा। ब्लू पे वाइट और येलो अच्छा लग रहा है तो मैंने लगाया, इस तरीके से हो गया। अब यहाँ जो खाली खाली जगह थोड़ी लग रही है अगर तो आप भर सकते हो। देखो डिज़ाइन में थोड़ा कुछ अच्छा कर सको तो कर लो, ऐसा कुछ ज़रूरी नहीं है लेकिन करो तो अच्छा लगता है। जैसे मुझे यहाँ पर ये जगह खाली दिख रही है, ये जगह खाली दिख रही है, ठीक है। तो मैं क्या करता हूँ, यहाँ पर एक डॉट वाली चीज़ ले लेता हूँ, मैं यहाँ लिखता हूँ डॉट, ठीक है। ग्राफिक्स में जाऊँगा तो मुझे यहाँ कुछ ना कुछ मिलेगा, जैसे मुझे ये मिलता है, इसको मैं यहाँ लगा दूंगा। जैसे इसको मैंने थोड़ा ऐसे करके यहाँ मैंने लगा दिया, इसको पीछे कर देते ताकि दिखेगा नहीं। ये देखिए इस तरीके थोड़ी सी आप डिज़ाइन की अपनी खूबसूरती बढ़ा सकते हो। जितनी खूबसूरती बढ़ेगी उतना अट्रैक्ट करवाओगे, ठीक है। मीटिंग में बुलाना है किसी को तो थोड़ा अट्रैक्शन करना पड़ेगा। इसी को मैं यहाँ पर भी एक बार लगा देता हूँ तो थोड़ा सा अच्छा दिखता है ये। ये मैंने इसको घुमा दिया, इसको मैं थोड़ा सा बड़ा करके यहाँ लगा देता हूँ। ये खाली जगह देखिए, इसका कलर में वाइट कर दिया, यहाँ वाइट दिख रहा है, देखो वहाँ ब्लैक दिख रहा था, यहाँ वाइट दिख रहा है, ठीक है। ये देखिए ये बन गया हमारा पोस्टर, कितना स्वीट सा सिंपल सा लग रहा है। कोई कमी पेशी लग रही है तो आप बताओ, देखो है ना, कोई भी चीज़ हो इसमें आप लिख सकते हो, और भी कोई चीज़ ऐड करनी है तो कर सकते हो। और कितना प्यारा सा लग रहा है, है ना। फॉन्ट भी अच्छे लग रहे हैं, सब कुछ अच्छा लग रहा है। हमेशा ध्यान रखना, गलतियाँ क्या क्या होती है, जैसे मैं यहाँ कलर सबका चेंज कर दूँ, मान लो मैं लाल ले आऊँ, इसकी जगह मैं ब्लू कर दूँ, इसकी जगह मैं ऑरेंज कर दूँ। लोग गलती क्या करते हैं, चुभते कलर लेते हैं, चुभते हुए कलर कभी नहीं लेना। इसकी जगह मान लो मैं हरा लगा देता हूँ, है ना, इसकी जगह मान लो मैं लगा देता हूँ ये ये हरा लगा दिया, इसकी जगह मैंने लगा दिया ये कलर। अभी देखो कलर बेकार करने से कितना बेकार डिज़ाइन लग रहा है, वरना जो हमारा स्वीट सा डिज़ाइन था वो कितना अच्छा लग रहा था। सिंपल सादा डिज़ाइन लग रहा है, कोई इसमें बेकार चीज़ नहीं लग रही है, है ना। और फॉन्ट तो फालतू के बड़े बड़े भी नहीं करने, जैसे कई लोग वेबिनार को इतना बड़ा लिख देंगे, है ना, ये जुलाई पंद्रह को इतना बड़ा लिख देंगे, फिर ये डॉट वर्ड लगाएंगे नहीं, जूम आईडी पासवर्ड को बड़ा लिख देंगे, तो ये भद्दा दिखता है दोस्तों। स्टैंडर्ड चीज़ें रखनी है अपने को। ये देखो स्टैंडर्ड कितना स्टैंडर्ड लग रहा है, इतना बहुत है, ठीक है ना। साइज बड़ी छोटी सब कुछ बढ़िया लग रहा है इसमें। फोटो आप अपने मनपसंद का कोई भी लगा सकते हो। ये ऊपर यहाँ से डाउनलोड करो, ये डाउनलोड पे क्लिक करो और ये डाउनलोड वापस आएगा, इस पर वापस क्लिक कर देना और ये ख़त्म। ये डाउनलोड हो जाएगा और अपनी गैलरी में सेव हो जाएगा। इसको शेयर कर दो। इसी तरीके से कोई भी डिज़ाइन बनानी हो तो आप बना सकते हो, कोई प्रोडक्ट की डिज़ाइन बनाना हो तो बना सकते हो। ये एलिमेंट्स का सारा खेल है, इसमें सब कुछ एलिमेंट आपको दिख जाएंगे, कुछ ना कुछ इसमें लगाते रहो अपना दिमाग तो आप सीख जाओगे, ऐसा कुछ नहीं है। बाकी मैं इस चैनल पर और भी सिखाता रहूँगा, अलग अलग डिज़ाइन बनाना, कुछ प्रोडक्ट के कैटलॉग बनाना, प्रोडक्ट के डिज़ाइन बनाना, और भी ऐसी चीज़ें जो आपको बिजनेस में काम आती रहेगी, है ना। और मैं ये भी सिखाने वाला हूँ आगे चल के कि ऑनलाइन कैसे बिजनेस करते हैं, व्हाट्सअप के स्टेटस पे क्या क्या लगाते हैं, इंस्टाग्राम पे पोस्ट कैसे करते हैं, क्या क्या लगाते हैं, पूरे ऑनलाइन चीज़ें जो भी होती है ना, सोशल मीडिया मार्केटिंग जिसको कहते हैं, सब कुछ आपको सिखाने वाला हूँ, ठीक है। इसलिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि हम ऐसी नई नई चीज़ें आपको सिखाते रहेंगे। हम मिलेंगे अपने अगले वीडियो में, तब तक के लिए आपका धन्यवाद। Thank you very much.